मणिकर्णिका घाट पर शव दाह कराने आए लोगों को हो रही परेशानी। जी हां, खबर वाराणसी से। वाराणसी में दिन पर दिन बढ़ते गंगा के जलस्तर के कारण लोगों को खासा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। दिन पर दिन बढ़ते गंगा के जलस्तर से मणिकर्णिका घाट पूरी तरीके से जलमग्न हो गया है। अपने परिवार के मृत व्यक्ति का दाह संस्कार कराने आए लोगों का कहना है कि गंगा के बढ़े जलस्तर की वजह से मणिकर्णिका घाट पर काफी परेशानी हो रही है। गलियों में पानी है, उन्हें शव गलियों में ही रखना पड़ रहा है। इसके साथ ही अभी जहां दाह संस्कार हो रहा है उसके चारों तरफ पानी होने की वजह से लोग शव को पानी में डुबोकर ही ले जा रहे हैं और शव की संख्या के आधार पर उसके दाह संस्कार का नंबर भी लगाया जा रहा है। मणिकर्णिका घाट पर कम जगह होने के चलते 10 प्लेटफॉर्म वाले स्थान पर एक बार में 10 शव ही जलाए जा रहे हैं। यहाँ आने वाले लोगों की संख्या प्रतिदिन 50 से 60 होती है। इतना ही नहीं, पहली बार शव के दाह संस्कार के लिए लकड़ी की दुकानों पर नंबर लग रहे हैं। शव को जलाने के लिए चार से पाँच घंटे का इंतजार करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से लोगों को भारी परेशानी उठानी पड़ रही है। माँ गंगा के जलस्तर बढ़ने का सिलसिला लगातार जारी है। केंद्रीय जल आयोग का कहना है कि गंगा का जलस्तर बढ़ने की रफ्तार काफी कम हुई है, लेकिन अभी भी गंगा के पानी को नीचे उतरने में वक्त लगेगा।
क्या नाम है आपका?
चंद्रमा पटेल।
कहाँ से आए हैं? कहाँ आए हैं?
हम कटराव बाज़ार से आए हैं शव लेके।
शव लेके आए कितना इंतज़ार करना पड़ रहा है? पानी बढ़ा हुआ है।
बहुत ज़्यादा बहुत परेशानी है।
कितना घंटा? लकड़ियों का रेट लकड़ियों का रेट भी बढ़ा है क्या?
अब ये तो हमें नहीं मालूम है ख़रीदें तो मालूम पड़ेगा।
मतलब पानी बढ़ने से प्रभावित है।
है है।